जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my jaan पर स्वागत है। दोस्तों, आप सबको पता होगा India China के बीच हुआ eighth राउंड की बातचीत भी एक तरह से बेनतीजा रहा है। काफ़ी सारे दोस्तों का सवाल था, अगर बातचीत से कोई नतीजा नहीं निकल रहा है तो फिर हम चीन के साथ बातचीत क्यों कर रहे हैं? सच बताऊं तो मैं भी पहले बातचीत का विरोध में था, लेकिन अब मैं ये पॉलिसी का समर्थन करता हूं। क्यों, आपको आगे बताऊंगा। लेकिन मुझे डिफेंस मिनिस्टर से शिकायत है। कुछ दिन पहले राजनाथ सिंह ने बयान दिया था, सीमा पे सब कुछ शांत है, चीन इंडिया के सीमा के अंदर बिल्कुल भी घुसा नहीं है। देखिए कैसे राजनीति हमारा देश को खा रहा है, ये बयान उस चीज़ का एग्जाम्पल है। दोस्तों, ये सब पॉइंट पर डिटेल्स में बात करूंगा, जानने के लिए आप आखिर तक की वीडियो को देखते रहिए और जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर करना मत भूलिए। पहले बात करते हैं चीन ने विवाद को कम करने के लिए क्या ऑफर दिया था। देखिए, चीन बिल्कुल भी डेपसांग प्लेन पर बातचीत करना नहीं चाहता है, लेकिन भारत ने बिल्कुल साफ कह दिया है डी-एस्केलेशन होगा तो डेपसांग से लेकर पैंगोंग में होगा, नहीं तो भारत एक भी सैनिक पीछे नहीं हटाएगा। देखिए, अब पैंगोंग में चीन ने ऑफर दिया है, साउथ पैंगोंग या फिर Chushul Bowl में भारत जितने एरिया में एडवांस पोजीशन में है वो सब एरिया से पीछे चला जाए। नॉर्थ पैंगोंग में भारत फिंगर थ्री पर पेट्रोलिंग करे, चीन फिंगर फाइव तक चीन फिंगर फाइव तक पेट्रोलिंग करेगा। बीच का जो एरिया होगा वो बफर जोन या फिर ग्रे एरिया बनाया जाए, मतलब चीन को बैठे बैठे फिंगर आठ से पाँच तक फायदा हो जाएगा और भारत फिर से अपने ही जमीन पर एक फिंगर पीछे चला जाएगा। देखिए, भारत ने साफ तौर पर मना कर दिया है। अब आता है मेन सवाल, अगर पिछले छः महीने से बातचीत के जरिए कुछ भी नहीं निकल रहा है तो हम क्यों इस पर टाइम वेस्ट कर रहे हैं? कुछ दोस्त तो ऐसे हैं वो बातचीत को भारत की कमजोरी मानते। देखिए, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, क्यों आपको समझाता हूँ। देखिए, अब बातचीत दोनों देश क्यों कर रहे हैं? ताकि जंग को अवॉइड किया जा सके। इसका मतलब ये हुआ जंग दोनों देशों के लिए ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जंग के बाद काफ़ी सारे फैक्टर है वो देश की इकोनॉमी से लेकर बाकी चीज़ों पर नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है। इसका मतलब ये नहीं है कि भारतीय सेना कमज़ोर है और जंग से भाग रही है। दोनों देश अब जंग को फास्ट ऑप्शन के तौर पर नहीं देख रहे हैं। अब indian army को जरूरत हुई तो चीन को मुंह तोड़ जवाब दे सकता है। इसी डर के कारण ही चीन भी बातचीत टेबल पर बैठने के लिए मजबूर है। देखिए, indian army की ताकत के साथ साथ लद्दाख की मौसम भी चीन के लिए काल बन रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक अब लद्दाख में कुछ जगह मौसम तो माइनस बीस डिग्री नीचे गया है, लेकिन इसके कारण कुछ चीनी सैनिकों की मौत हुई है और काफ़ी सारे बीमार हुए हैं। और कुछ दिन के बाद टेम्परेचर माइनस चालीस से माइनस पचास तक जाएगा, तब हालात और ख़राब होने वाला है, जिसकी वजह से चीन भी कैसे भी करके विवाद को ख़त्म करना चाहता है, लेकिन अभी भी वो ऐसा सेटलमेंट चाहता है ताकि उससे ज़्यादा फायदा हो, नहीं तो बदनामी होगी और बीजिंग में जिनपिंग की थू-थू होगी। इसलिए अगर चीन टाइम को गड़ाना चाहता है, भारत भी वेट करे, नुकसान चीन को ही ज़्यादा होगा। ये सही मौका है भारत के लिए चीन के साथ अच्छा बार्गेनिंग करके डेपसांग प्लेन में कांग्रेस के टाइम में जितने भी एरिया पर चीन ने कब्जा किया है वहाँ भी पीछे हटने के लिए कहे, नहीं तो एक तरीके से नुकसान भारत को ही होगा। indian army जो पराक्रम ग्राउंड में दिखाया है वो सब बेकार हो जाएगा।
अब आता हूँ राजनाथ जी के ऊपर। देखिए, राजनाथ जी छः दिन पहले बयान दिया, अब सीमा पे सब कुछ शांत है, चीन हमारा सीमा मतलब भारत के अंदर बिल्कुल भी नहीं घुसा है। ये बयान बिल्कुल बिहार इलेक्शन को देखकर दिया गया था, क्योंकि राहुल जी चुनावी रैली में चीन मुद्दे पर बार बार झूठ बोल रहे थे। चीन लद्दाख में 1200 किलोमीटर एरिया पर कब्जा कर लिया है, पता नहीं उन्हें बचपन में कौन मैथ पढ़ाया था और अब कौन उनका भाषण लिख रहा है। राजनाथ जी अगर सीमा पे सब कुछ शांत है तो फिर वहाँ पचास हजार सैनिक क्या दशहरा मेला देखने के लिए हैं? कल ही बिपिन रावत जी ने बोले हैं सीमा विवाद को लेकर चीन के साथ जंग हो सकता है। खुद राजनाथ जी दो दिन पहले बोले हैं सीमा पर हालात तनावपूर्ण है, भारत अपने बचाव के लिए कुछ भी कर सकता है। तो फिर क्या आपको ये बात दो तीन दिन पहले पता नहीं था? देखिए, राहुल जी अगर झूठ बोलेंगे तो आप डिफेंस मिनिस्टर और एक वरिष्ठ राजनेता होने के बाद भी उनके साथ झूठ बोलने की कंपटीशन करोगे। इसलिए मैंने शुरू में कहा ऐसे राजनीति देश को खोखला कर रही है। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। ये टॉपिक आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। दोस्तों ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए ताकि आगे आप मेरा आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके। दोस्तों रहता हूँ, बहुत जल्द एक न्यू टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।